जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका 119वां अध्याय और उसका 71वां वचन। वचन कहता है, मुझ पर जो कलेश आया वो मेरे लिए भला ही हुआ कि मैं तेरी विधियों को सीख सकूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। परमेश्वर, ये वचन मेरे लिए एक जीवन के समान है। ये वचन मेरे लिए एक उन्माद के समान है, एक खुशी का कारण है। यस, क्यों? क्योंकि जब वो दुख मेरे जीवन में आया, जब मैं यीशु मसीह को नहीं जानता था, और वो पीड़ा जब आई, जब मैं बल बिलख बिलख के रो रहा था, जब मैं उस अंधेरे में था, पुकार रहा था, किसी ने मेरी पुकार नहीं सुनी। मैं मूर्तियों को पूछता था लेकिन कोई सामने नहीं आया। उस दुख ने मुझे इतना हिला दिया था कि मैं सोच रहा था कि मेरा कोई नहीं है, मेरा कोई नहीं है, कोई मुझे सहारा नहीं देने वाला है, कोई मेरा हाथ पकड़ने वाला नहीं है, कोई नहीं है जो मेरे जीवन में सुख लाए। उस दिन, उस पल मेरे किसी बहन ने, मेरे किसी भाई ने यीशु मसीह के बारे में मुझे बताया। दोस्तों, जिस दिन मैंने यीशु मसीह के बारे में जाना, परमेश्वर ने मुझे छुआ। वो आशा की किरण मेरे सामने थी, वो ज्योति मेरे सामने थी, और मैं उस संकट से बाहर आया, मैं उस दुख से बाहर आया। आप भी याद करिए कि आप जब प्रभु में नहीं थे और किस तरीके से आपका दुख आपको प्रभु में लेके आया। तो हमें धन्यवाद देना है उस दुख को, हमें धन्यवाद देना है उस पीड़ा को, उस मुसीबत को जो हमें परमेश्वर के द्वार पर लेके आई, जो हमें यीशु मसीह के द्वार पर लेकर आई। और आज वो सुख, वो आशीष, वो ज्योति हमारे साथ है। हालेलुया। मुझे एक किस्सा याद आता है Bible में। एक बहन है रूथ, जो पीड़ा में थी, जो मोआब जाति से थी, अशुद्ध जाति से थी। वो बहुत दुखी थी। वो जानती थी कि वो अशुद्ध है, वो जानती थी कि वो किस जाति से है। उसने नाओमी के पुत्र से शादी की, पुत्र की डेथ हो गई, मर गया, उसका पति मर गया, वो विधवा हो गई, वो अनाथ हो गई। और नाओमी जो उसकी सास थी वो कह रही थी कि तू जा, छोड़ के जा मुझे, अब मैं अकेली बैतलहम जाऊंगी। लेकिन रूथ ने जान लिया कि मुझे उस दुख से निकलना है, मेरा उस दुख से निकलना बहुत जरूरी है। वो जो दुख है, वो जो अकेलापन है, वो मुझे, मुझे कौन निकाल सकता है? वो पिता, वो परमेश्वर। इसलिए उसने नाओमी से कहा कि नहीं, तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, आज से तू जहां जाएगी मैं वहीं जाऊंगा, मैं वहीं जाऊंगी। रूथ ने जान लिया था कि वो पिता कौन है, वो ज्योति कौन है, वो आशीष का कारण कौन है, वो आशा कौन है, उसने जान लिया था। इसलिए उसने नाओमी का दामन थामा और बैतलहम आ गई। वहां पर परमेश्वर ने कृपा की, उसने यीशु मसीह को स्वीकार किया, उसने परमेश्वर को स्वीकार किया और परमेश्वर ने उस पर दया की। वहां उसकी शादी बोआज से हुई और रूथ और बोआज से पुत्र हुए। ओबेद हुआ, ओबेद का पुत्र ईशे हुआ, ईशे का पुत्र दाऊद हुआ और दाऊद की 28वीं पीढ़ी में यीशु मसीह ने जन्म लिया। हालेलुया। यानी कि परमेश्वर ने उस दुख के कारण, उस पीड़ा के कारण रूथ को अपना बनाया और यीशु मसीह की वंशावली से जोड़ दिया।
धन्यवाद पिता परमेश्वर। इसलिए दोस्तों, कभी भी दुख आए तो हमें धन्यवाद कहना है। कोई भी दुख हमें परमेश्वर के करीब लाता है, इसलिए वो दुख हमारा आधार है। हालेलुया। तो धन्यवाद दीजिए उस दुख को जिस दुख के कारण आप प्रभु में आए, जिस दुख के कारण आप मसीह बने। इसलिए Bible कहती है रोमियो 8:28 में कि धन्य है जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं, उनके लिए हर हर बात अच्छाई ही उत्पन्न करती है। कोई भी दुख, कोई भी बात, कोई भी परिस्थिति आपके जीवन में आए, वो अच्छाई ही उत्पन्न करती है, क्योंकि परमेश्वर आपके साथ है। हमें परमेश्वर मिला उस दुख के कारण, इसलिए हम धन्यवाद देते हैं। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में। तेरा हर वचन हमें सुख देता है, तेरा वर हर वचन हमें आशा देता है, तेरा हर वचन हमारे अंदर एक ज्वाला पैदा कर देता है। आज के वचन के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद। सुनने वालों के लिए आशीष मांगता हूं, सुनने वालों के लिए मैं धन्यवाद देता हूं परमेश्वर की कौन कौन से दुख को वो दुख को झेल कर तेरे पास आए और तूने उन्हें अपनी गोदी में बैठाया, तूने अपने हाथों में, तूने अब तूने उन्हें गले लगा लिया और अपनी संतान बना लिया। इसके लिए धन्यवाद देता हूं पिता परमेश्वर। आज का दिन पवित्र है, सुनने वालों के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं। धन्यवाद। प्रार्थना अपने सुनिए और कबूल की। आमीन, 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 आमीन।